Hello friends, welcome back to geology aspirant YouTube channel. So आज हम देखेंगे same geometric classification of fold, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे on the basis of nature of the hinge line. Means hinge line का जो नेचर रहेगा उसके बेसिस पे हम fold को क्लासीफाई करने वाले हैं, ठीक है। और ये जो क्लासीफिकेशन रहेगा you have geometric classification, ठीक है। तो अब हिंज सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन आता है hinge line क्या है या फिर हिंज क्या है, हिंज जोन क्या है। इससे पहले हमने मॉर्फोलॉजी ऑफ fold में देखा था, अगर कोई भी एक fold है जहाँ पर मैक्सिमम कर्वेचर देखने को मिले, मैक्सिमम बेंडिंग देखने को मिले, ठीक है, किसी भी तरीके का fold है, इस तरीके का भी fold है, जिस पॉइंट पे आपको बहुत ज़्यादा मैक्सिमम कर्वेचर देखने को मिले उसी को ही हम बोले तो हिंज पॉइंट। तो ये पॉइंट में मैक्सिमम कर्वेचर देखने को मिला, this is your hinge point. यहाँ पर मैक्सिमम कर्वेचर देखने को मिल रहा है इन the sin form, तो this is your hinge point. अब इसको hinge line का बोलेंगे जब मल्टीपल बेड्स आके मिलेंगे, तो इस तरीके से अगर आप इसको एक्सटेंड करते हो तो this is this line, जब हर बेड का मैक्सिमम कर्वेचर वाला लाइन आप मतलब कनेक्ट हो जाता है इस तरीके से, तो हर पॉइंट को जब आप कनेक्ट करके एक लाइन बना देते हो मैक्सिमम कर्वेचर का, हर पॉइंट को हर बेड का जो मैक्सिमम कर्वेचर है उससे एक पॉइंट निकलता है, हर पॉइंट को कनेक्ट करके एक लाइन जो बनता है that is your hinge line. तो hinge line के अलोंग फिर हम क्या करेंगे, और you can say according to hinge line का नेचर के अकॉर्डिंग हम फिर क्लासीफाई कर रहे हैं fold को, ठीक है। इसी fold मतलब क्लासीफिकेशन को हम रख रहे हैं अंडर your geometric classification, ठीक है। तो मेजरली यहाँ पर दो टाइप के आपको fold देखने को मिलते हैं on the basis of nature of hinge line, that is your cylindrical fold and you have non cylindrical fold, ठीक है। अब सिलेंडर क्या है, नॉन सिलेंडर क्या है, आप सभी को पता ही होगा। Fold के ऊपर नहीं जाते हैं, सबसे पहले ये टर्म के ऊपर जाते हैं, सिलिंड्रिकल। अब सिलिंड्रिकल कोई भी किस शेप को बोलते हैं, इस तरीके का एक शेप को बोलते हैं जहाँ पर कि थ्रू आउट the मतलब आपको जो इसका thickness, you can say thickness जो कांस्टेंट आपको देखने को मिले तभी आप इसको बोल सकते हो, या फिर अगर इस इसको अगर एज ए सर्कल आप कंसिडर करते हो तो यहाँ पर सेंटर से एक रेडियस आपको निकलता है, तो ये रेडियस थ्रू आउट the पूरा लेंथ आपको अगर सेम देखने को मिले that is your cylinder. But क्या हो अगर लेंथ अगर सेम देखने को ना मिले, लेंथ में वेरिएशन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर जो देखिए यहाँ सॉरी not length thickness, जो यहाँ पर जो थिकनेस है यहाँ पर वो थिकनेस नहीं है, तो थिकनेस में अगर वेरिएशन देखने को मिले that is not consider as cylinder, तो this is cylinder. तो सबसे पहले ये चीज़ अगर क्लियर हो गया तो फिर fold के ऊपर जाएंगे। सबसे पहला you have cylindrical fold. तो cylindrical fold किसको बोलेंगे, यहाँ पर हम क्लासीफाई ही कर रहे हैं on the basis of nature of hinge line. तो देखते हैं इसका डेफिनेशन, फिर इमेज वगैरह भी देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं cylindrical fold क्या है। A fold which can be generated by moving a line parallel to itself. एक fold जो जिससे कि मतलब उसी से एक लाइन आप पैरेलल निकालते हो जिसकी वजह से एक fold बने, that is your cylindrical fold. अब अगर ये डेफिनेशन समझ में नहीं आता, ये टर्मिनोलॉजी समझ में नहीं आता है, तो नेक्स्ट सेंटेंस को देखिए, मैं भी आपको क्लियर आइडिया आ जाए। Fold with straight hinge line, एक ऐसा fold जिसमें hinge line आपको स्ट्रेट देखने को मिले, that is your cylindrical fold, ठीक है। मीन्स एक ऐसा fold है जहां पर hinge line क्या है, स्ट्रेट है, तो this is consider as cylindrical fold. I hope आपको समझ में आता ही होगा। तो this is your cylindrical fold. Straight, सिर्फ यहाँ पर एक कंडीशन होना चाहिए, straight hinge line, hinge line straight है। अगर क्या हो hinge line straight ना हो के इस तरीके से रहे, कर भी रहे, तो this is not cylindrical, ठीक है। सपोज एक fold है तो इसको नॉन सिलिंड्रिकल के अंदर में रखेंगे। यहाँ पर ये क्या है, हिंज लाइन है ना, हिंज लाइन अगर स्ट्रेट ना रहे that is your non cylindrical, ठीक है। बट ऐसा नहीं कि हर कंडीशन में हिंज लाइन स्ट्रेट रहे तो you can say that is cylindrical, नहीं। समटाइम्स आपको hinge line straight means hinge line तो स्ट्रेट है, लेकिन एक ऐसा भी कंडीशन आता है हिंज लाइन कभी कभी क्या होगा, प्लंजिंग दिखाता है, ठीक है। प्लंज fold हमने देखा था मॉर्फोलॉजी के अंदर, आगे भी हम देखेंगे, ठीक है। अभी इसका भी आएगा नॉन सिलिंड्रिकल के अंदर। तो यहाँ पर स्ट्रेट तो है लेकिन यहाँ पर ये क्या दिख रहा है, इंक्लिनेशन। इंक्लिनेशन के वजह से आप अगर देखते हो, हमने देखा था, तो इसको सिलेंडर सिलेंडर हम कंसिडर नहीं कर सकते, ठीक है। थ्रू आउट the मतलब पूरा लेंथ इसका थिकनेस सेम रहे तब भी हम उसको सिलिंड्रिकल बोल सकते हैं। तो यहाँ पर आपको आज मतलब सिलिंड्रिकल इसको कंसिडर नहीं कर सकते, ठीक है। तो this is your non cylindrical, आज मतलब कोन की तरह ये दिखता है, तो इसको हम फिर सिलिंड्रिकल के अंदर नहीं ले सकते। हिंज लाइन स्ट्रेट है लेकिन ये इंक्लाइंड भी नहीं होना चाहिए, स्ट्रेट के साथ हॉरिजॉन्टल हिंज लाइन रहे तभी you can say that is your cylindrical fold. तो non cylindrical fold का डेफिनेशन देखते हैं, फिर फिगर की तरफ बढ़ेंगे। तो non cylindrical fold क्या है, a fold which can not be generated by moving a line parallel to itself. मतलब एक fold से पैरेलल लाइन आप अगर मूव करते हो तो उससे एक मतलब जनरेट नहीं होगा fold, तभी उसको बोलोगे नॉन सिलिंड्रिकल। अगर ये टर्म समझ में नहीं आता है तो इससे पहले जैसे हमने देखा था सेकंड सेंटेंस, तो उसको समझिए। The hinge line is either curved और the fold is conical. Means यहाँ पर क्या हो सकता है, नॉन सिलिंड्रिकल का कंडीशन क्या है, हिंज लाइन क्या रहेगा, आइदर वो कर्व रहे या फिर कोनिकल रहे। अब कोनिकल का ये कंडीशन हम देखा था, ये आज ए कोनिकल दिख रहा है, ठीक है। इसको अगर थोड़ा सा अच्छे से आप देखते हो आज ए कोनिकल ये दिखेगा, लेकिन यहाँ पर कंडीशन क्या है, हिंज लाइन प्लंजिंग कर रहा है। तो यहाँ पर दो कंडीशन हो सकता है नॉन सिलिंड्रिकल के अंदर, आइदर वो कर्व रहे हिंज लाइन, स्ट्रेट ना रहे, स्ट्रेट रहता तो उसको हम सिलिंड्रिकल बोलते हैं, अगर स्ट्रेट नहीं है कर्व है तो that is your non cylindrical. And another condition is the fold is your conical, अगर कोनिकल रहे तो इसको ही हम बोलेंगे नॉन सिलिंड्रिकल। अब conical fold क्या है उसको भी देख लेते हैं। अ टाइप ऑफ fold कौन टाइप का है, नॉन cylindrical fold है। मतलब एक conical fold क्या है, नॉन cylindrical fold का एक टाइप है whose shape approximates a part of cone. तो जो कोन की तरह दिखता है या फिर उसका शेप आप अप्रोक्सीमेटली आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि एक कोन का पार्ट है या फिर एक कोन की तरह अपीयर होता है, तो उसको भी हम cylindrical fold नहीं कंसिडर कर सकते, ठीक है। तो ये था इसका मतलब डेफिनेशन, टर्मिनोलॉजी। थोड़ा फिगर को देखते हैं तो I hope आपको अच्छे से और भी क्लैरिटी मिलेगा।
तो यहाँ पर आपको दो इमेज दिख रहा है। सबसे पहले ये इमेज को देखिए, ठीक है। यहाँ पर अगर आप इस एक इस तरीके से सर्कल लेते हो फॉर इमेजिनरी पर्पज़, ठीक है, यहाँ पर भी ये सेम है, ठीक है। तो थ्रू आउट the पूरा लेंथ इसका रेडियस अगर सेम रहे, मतलब इमेजिन करने के लिए आप इस तरीके से एक मतलब इसके अंदर सिलेंडर रख सकते हो फॉर the imagination, ठीक है। तो इस तरीके का fold और जिसमें हिंज लाइन स्ट्रेट मिले तो उसी को ही आप बोल सकते हो that is your conical, sorry not conical, that is your cylindrical fold, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपको फील्ड में दिखेगा इस तरीके से, मतलब इसका जो हिंज लाइन रहेगा वो स्ट्रेट रहेगा। लेकिन क्या हो हिंज लाइन अगर स्ट्रेट ना हो के इस तरीके से कर भी रहे, ठीक है, ऐसा भी तो बन सकता है ना, नेचर है कुछ भी बन सकता है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, नॉन सिलिंड्रिकल। तो अगर हिंज लाइन इस तरीके से कर्व रहे, ये देखिए ये एक fold है और जिसमें हिंज लाइन कर्व दिख रहा है, तो that is your non cylindrical. तो नॉन सिलिंड्रिकल में दो कंडीशन हमने देखा था, मतलब नॉन सिलिंड्रिकल कोई भी fold को बोलने के लिए आइदर उसका हिंज लाइन कर्व रहेगा या फिर वो conical fold रहेगा। conical fold क्या है इससे पहले हमने देखा, जो कि कोन की तरह अपीयरेंस दिखाएगा। तो अगर इस तरीके से भी fold आपको देखने को मिले नेचर में तो ये भी मतलब सिलिंड्रिकल के अंदर कंसिडर नहीं किया जाएगा। This is your conical fold जो कि नॉन सिलिंड्रिकल के अंदर आएगा। इसको हम सिलिंड्रिकल कब बोलते हैं, जब ये हिंज लाइन उसका मतलब हॉरिजॉन्टल रहता तो इस तरीके का fold को हम बोलते हैं कोनिकल। लेकिन ये तो हॉरिजॉन्टल नहीं है ना, यहाँ पर ये इंक्लिनेशन दिखा रहा है, ठीक है, एज अ कोन ये बिहेव कर रहा है, मतलब पार्ट ऑफ कोन जैसा दिख रहा है। अगर इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर ले हम, ठीक है, तो that's the reason इसको हम cylindrical fold नहीं बोल सकते। This is also a non non cylindrical type of fold, ठीक है, जिसको ही हम conical fold बोल रहे हैं। तो ये था all about the classification on the basis of nature of hinge line. कुछ भी डाउट हो रिगार्डिंग this आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं। And thank you for watching.